नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया पावर नीउस मैं हूँ आपके साथ कभाबास पे पूरु कैबिनित मंत्री राम प्रशाद चौधरी ने परस रामपूर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए सपा प्रत्यासी पाठक के पच्छ में जनता से मदान करने की अपीर की वही 307 विधान सभा हरया से पार्टी सपा पार्टी के उमीदवार पाठक जनसभा को संबोधित करते हुए भावख हो गए और मंच पर ही रोने लगे जिसका वीडियो सोसल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है सपा प्रत्यासी पाठक भाजपा के वर्तमान सांसद हरीस दुवेदी पर राजनीति में धोखा देने का गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि इससे पहले जब वो भाजपा पार्टी में थे तो उन्हें बहुत ही ठागा गया और राजनीति का सिकार बनाया गया हमारे सांसद ने धोखा किया है इसके हमने भाजपा छोड सपा का दामन थामा और पूर्व मुख्यमंत्री ने हमारी भावनाओं को समझा इतना कहते हुए मंच पर ही रोने लगे वही सपा प्रत्यासी पाठक ने बताया कि 40 साल से हर्रया विधान सभा को लोगों ने केवल ठगने का काम किया है कहीं भी कोई विकास नहीं किया गया है यहां की सरके गढधा मुक्त नहीं हो पाई है ना ही अस्पताल की स्तिती सुधरी है और नवीवक विरोजगार घूम हमारी सरकार बनने पर सबसे पहले हम किसानों के हित के लिए जो कारे होगा उसको करेंगे उसके बाद विरोजगारों को रोजगार देंगे अपने विधान सभा की सरकों अस्पतालों सिक्षा व्यवस्था को सुधरने सुधारेंगे सपानेताओं के मंच के माध्धम से वि पर हावा मिला है जिसे समाज का प्रतेक तब का प्रभावित हो रहा है आने वाले तीन मार्च को जनता इसका जवाब देंगे जब जनता चुनाव लड़ रही है उन लोग तो उन्वर क उपर चुनाव लभ रहा है ह। बहुत कौशक दूर यह जब रहा है नहीं सबसे बड़ा मुद्दा तो है किसान के सबसे बड़ा मुद्दा तो यह सरकार बनने पर इसके लिए कुछ होजना तयार किया जाएगा इससे निजात दिलाई जाएगी एक भी घाया दो भी घाया है आप रात में चलिए देखे लोग टार्च लेकर खेत के रखवाली कर रहे हैं बेरोजगारी बड़ी समित्रा देखने को मिलती है आपके दोआरा सब यहां पर बेरोजगारों के लिए क्या बेरोजगारों के लिए हमारे घोसरा पत्र में आए इनको रोजगार दिया जाएगा उनको नौकरी दी जाएगी जो तमाव हमारे इसे आप सिक्षामित को लीजिए अंद्युसक को लीजिए इंबुलन ज्राइबर को लीजिए सारे लोग तो को रोजगार मिले नौकरी मिले शुक समर्थी आवे आपके दौरा विदान सभा में क्या योजना लाई जाए जो हमारी सरकार की योजना है वही तो विदान सभा की योजना आएगी उसे अटका थोड़े कुल लाएंगे रेम नोजवान को रोजगार देंगे इनको बढ़िय आप लिदान दया विकार नहीं और अपर सराम पूर में तमाम टूटी फूटी सड़के और परसरांपुर को उम चालीज साल से देख रहे था न बढ़िया से लगातार परमुकरे हैं पर साम्फू की समस्याओं को हम जानते हैं रोजगारी जो एतो है किसान हित में काम करें तो तमाम सड़कों को आप लोग देख रहे हैं इनका बढ़ियां सड़क बनवाएंगे अच्छी स्विधा देंगे इनको अब यही सब है विकास सब्सक्राइब की बात करना है सिटिन विधायग लगातार करें हमारे दोरा साथ तो सड़कों का निर्मार कराया गया है अच्छा हमारी घर चले आए तक की बोड़ तक देख लेजिए हमारी आप सिंगी नारी से चले जाए सन्नाम गंज